तो कतर के दौरे पर प्रधान मंत्री नरेंज मोदी देराद दोहा पहुंचे हैं प्रधान मंत्री रेकिंग न्यूज कतर के विदेश राज ये मंत्री ने उनका काफी स्वागत किया है भादो स्वागत किया एर पोट के बाहर मोदी मोदी के दारें नी सुनाए दिये कातर को खत्म कर, कतर पहुच गया है, कतर की राचधानी, दोहा में प्रधान मंत्री का भविय स्वागत किया गया, और काफी महत पून प्रधान मंत्री की कतर यात्रा है, प्रधान मंत्री कतर के अमीर, शेख तमीम बिन हमद अल्थानी से, वहाँ पर मुलाकात करेंगे. भारत इतना मजबूत हो गया है एकनॉमिकली पिलिटिकली कि बारत जो है वो निकल के तो दुनिया में जा रहा है आप इसको कैसे देखते हैं पर्टिकुलर्ली ये जो एक तो इंगेजमेंट गल्फ के साथ बहुत जादा है जैसे मैंने बताया कि दस सालों में पंदरा दफा अब इंडिया का गलोबल इंफ्लूइंस और बड़ती मेडिकल डिवलिपमेंट के चलते कतर ने भी समझ लिया है कि भारत के साथ अच्छे संबंद रखना उनके लिए भी फाइदे बंद है आप किसी भी मुलके साथ अच्छे रिलिशन बनाना चाहते हैं तो पहले आप उ जो आर्ट इंडियन नेवी के लोग थे उनको छोड़ा है अब देखें कि ये अगर आप देखें प्राइमिस्टर मोदी जो हैं वो यहां पहुंच तो गे आगे मैं जो एक बात बताना चाहूंगा आज मोदी साब ने एक और चीज़ को वहाँ पे परमोट किया है भारत मा जाहिन दोस्तों दोस्तों जैसा कि आप लोगं को पता है कि हमारे प्रदान मंतिर नेरें मोदीजी युए-इ के बाद कतर के विजिट पर गये हुए कतर के विजिट पे बहुत इrobot किया गया और उस स्वागट को देख거든 कि किसी की जली या ना जली है लेकिन दोस्तों पाक मुझे裡 भारत के साथ खराब हुए लेकिन दोस्तों मैं बार बार अपने हर वीडियो में बताता हूं आप लोग है इतो है प्रदान मंत्री के साथ अच्छे हुए is उससे पहले की स्टोरी आपनों को बता है हमारे आठ नेवी के पूर्व ओफिसर्स को कतर ने माफी दी थी सम्हाव इतने सबूत भी नहीं थे कतर के पास की फासी पे चढ़ा सके तो माफी दी थी और फिर प्धानमंती नरिमोदी जी का भविस्वा गया था तो आप लोग सबने टांग की ची सरकार की अब सरकार सक्सेसफल हो गई मैसिव डिप्लोमेटिक विक्टरी जी ट्वेंटी के बाद अगर कोई भारत ने डिप्लोमेसी में अभी तीर मारा है तो नंबर टू पर यह है और जी ट्वेंटी से जादा मुशकल था यह बाइद बाई जाहर सी बात है लोग आयवा एक फंक्शन था, ये ज़्यादा मुश्कल था, एक मुस्लिम देश, शरीया से चलने वाला देश, जहां पे आरोप लगा है कि यहूदियों के लिए यह लोग जासूसी कर रहे हैं, इसराइल के लिए जासूसी कर रहे हैं, वहां पे यहूदियों के मुस्लिम कंट्रीज हों, आप उनके साथ तलोकात बना रहे हूं, आप ब्रिज्ज जो है वह बिल्ड कर रहे हूं, इस तरह के मनसूबें जो कामन इंटरेस्ट के वह डिवलप कर रहे हूं, ट्रेड और इन्वेस्ट्मेंट की बड़ी बड़ी जो है वह रोड मैप दे रहे हमने आना शुरू हो गया है कि ये अरब दुनिया को मिसगाइड करने के लिए एक प्रोपोगंडा जो है वो लांच किया गया था ताके इंडिया को जो है वो अरबों से दूर किया जाए और अरब रायामा चुके बुनियादी दोर पे बहुत ज़्यदा है उस तरह इंटरने भारत की मेडलिस्ट के साथ मुस्रिम मेडलिस्ट के साथ जो एक को आडिनेशन बन रहा है उसको रोका जाए जो पर रोक नहीं सका और मैं समयता हूं कि इसकी वायसे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खुद बखुर क्लैरिफाई होगे कि ये क्वेसिन को यतना सिंपल नह भारता है कि उसकी सबसे बड़ी बड़ी दोस्तियां और उसके सारे मामलात मुस्लिम दुनियों के साथ हूं तो मुलक के अंदर कुछ लोग जो है वो गन्ने उठा के बैठे हूं कि नहीं जी हम जो है वो नहीं मानते तो ये मैं समयता हूं कि उनका अपना कलाड़ी मारने पहली बात है पाओं में जहां तक बात है मंदर की के तेक हैं पहली बात ही है कि यह उस तरह के कोई रियक्शन नहीं है कि पहले मुसल्मान बारत में आए तो अब बारत कहीं मुसल्मानों में आपना कोई एजिंडा लेके जा रहा है that's not the case Hinduism जो है बुनियारी तोर पे इस totally different religion है उसमें इस तरह का जो expansionism है उसको जो फैलाने का तसावर है impose करने का तसावर है नाफस करने का तसावर है जिस तरह के इसलामी दुनिया में इसलाम कराया ऐसी कोई चीज नहीं है तो कि वो इस तरह की उसके अंदर जो है वो है ही नहीं उस तरह का मैसेज ही नहीं दे र क्योंकि मिडल इस्ट में आज से दस पंद रहा हूं या बीस साल पहले कि इतनी हिंदु अबादी थी तो विद व पैसेज अफ टाइम एक बहुत बड़ी पापुलेशन जो है वो डिस्प्लेस हुए लोग ट्रांसफर हुए री प्लेस हुए वहां जाके अबाद हुए तो ए मैं बहुत जिम्मेदारी से और बात कह रही हूं कि आने वाले 10 साल में फाकिस्तान मातρέ के ऐसा देश होगा क्योंकि आप अलकुरान के हिसाब से भी आपका देश अपने आपको मॉडीफाइ करने को तैयार अब मैं आपको बात एक बात बताती हूं कि देखिए कर जब जब बादी जी पहुंचे पड़े बाद बाजा के साथ जब उनकी एंट्री होती है ना अल्ला की खसम मेरे तो कान मान सम लाल हो जाते हैं चेहरा वेरा देखो शाहिन कर रहा है मेरा मुझे मेरे उनको देखती हू तो मुहमद बन जायद साहब ने उनको बहुत अच्छे से होस्ट किया और बोस्ट करने के बाद उनको जब मिटिंग में मिटिंग में बॉल्रूम में लेकर आया गया तो वहां पर UPI से मिटिंग स्टार्ट हूई भारत का UPI जो है वो बाइलेटरल रिलेशन्शिप में आय देशों की बलके आयमैक कोरिडोर के द्वारा इन दो देशों में रहने वाले हर एक नागरिक भी ब्राइट और शाइन हो जाएंगे अब जाहिर से बात है कि जिस देश के एकनोमी बहुत बहुत बढ़ी भी रहती है वहां के हर व्यति हर व्यति वहां का कमाओ होता है उसक ञ객 से बात है कि बारेट बागी सारी लग्जेरे़ा का रही आपके पास होगी और सबसे ज्यादा फोकस हमारे भारत कर्धान मंत्री ने इन दस सालों में नौकरी और शिक्षा पर बहुत सा पर दिया है इवे पासमानना मुसल्मानों को भी उन्होंने भारत में बहुत स्पीचेस दिये तो दोस्तों कतर में प्रधानमंतिर नेरेन मोदी जी का स्वागत तो पाकिस्तान मीडिया का जलना तो इस पर बनता ही है क्योंकि दोस्तों अभी तक समाके की खबर आप लोग हमेशा आए दिन सुनते रहते हैं मिडिल इस्ट में आप लोगों को पता है पूरी कहानी प्रजातंत्र ही नहीं बिल्कुल राज्टंत्र है ठीक है हर जगह सीरिया इराक इसके बाद इरान इन सब जगहों पर आप लोगों को मुस्लिम की कंडिश अलग सकता है साउदी अरेविया आज मुस्लिम देश में हमारे मुस्लिम भाई भारत के जो जाते उनकी अलग रिस्पेक्ट होती है लेकिन पाकिस्तानी बांगला देश या अधर मुल्क के लोगों को अलग नजर यह से ट्रीट किया जाता है क्यों क्योंकि प्रधान मती न